है लो दोस्तों मेरा नामे गौतम और आप देखरें यू लैक इलेक्टोनिक्स और दोस्तों आज किस पीडियो में हम आपको टीवी रिपेर करके दिखाने वाले हैं तो यहां पर जो मेरे पास टीवी है यह 21 इंज का वीडियो कौन का यह टीवी है और दोस्तों इसमें जो प प्रोब्लम पहले दिखा रहा हूं किसें प्रोब्लम क्या है तो चलिए हम इसमें सप्लाई देते हैं तो यहां पर सप्लाई देने के बाद नीचे जो हमारा लेडी गलो कर रहा है वह हमारा पावर का है तो चलिए मैं यहां पर इसको आन कर लेता हूं प्रेस करके तो यहां पे हमारा ये टिवी अन होई चुका है और लेकिन यहां पे हमारा कोई पिक्चर नहीं आ रहा है तो इसको किस प्रकार से रिपेर करेंगे तो उसके लिए मुझे इसको बैक सैट में खुलना पड़ेगा तो चलिए हम इसको बैक सैट में आपको दिखाते हैं और कहां पिसका है वह मैं आपको दिखाता हूँ तो दोस्तों मैंने यहाँ पर इसके बैक सैट का ये कवर खटा दिया है और बैक सैट आपको इस प्रकार से देख सकते इसके वैश है और उसके बास मैं यहां पर क्या करओंगा दोС्तों कि यहाँ यहांपे जो हमारा वायर है जो की चेक्स के दौरण कोई काम नहीं होगा उसको हम निकाल देंगे ताकि चेक करने में में और आसानी हो गया जिससे कि यहां पर speaker का वायर हो गया तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आफिस में यहां से supply बनाकर यहां पर इस बेश ट्यूब पर भेशता है जो कि यहां पर 180 वोल्ट यहां पर आता है उसके बाद यहां पर ट्रांजिस्टर लगे होते हैं जिसके माध्यम से यहां पर और जीवी कलर होते हैं वहां पे सप्लाई जाता है फिर हमारा पिक्चर टीब में कलर बनता है ठीक है तो किसी किसी में कलर का प्रोब्लम होता है तो यहीं और जीवी में से कोई यह कलर का फॉल्ट होता है तो उसके बज़े से हमारा कलर डिसकलर हो जाता है तो चलिए हम इसमे सप्लाई देते हैं और इसके बाद हम इसमें 180 यहां पर आ रहाए कि नहीं आ रहा है वो चेक करते हैं तो मैं यहां पर इसको on कर लूँगा और मैं multimeter को यहां पर DC पर point कर लूँगा और DC पर हम क्या करेंगे कि यहां पर जो 200 है उस पर कर लेंगे नहीं तो 1000 पर कर लेंगे उसके बाद हम इसमें एक को ground पर रखेंगे और उसके बाद 180 जहां पर हमारा voltage आता है यहां पर आपको सभी details लिखे होंगे कि कौन से pin पर हमारा कितना volt आता है ठीक है तो मैं यहां पर 180 volt चेक कर रहा हूँ तो आप multimeter में देख पारें दोस्तों कि वहां पर लगवग हमारा 127 volt आ रहा है ठीक लेकिन यहां पर हमारा 180 volt नहीं आ रहा है तो यहां पर हमारा voltage drop हो रहा है उसके वज़े से हमारा picture नहीं आ रहा है तो हम इस fault को देखेंगे कि हमारा जो यहां पर 180 volt का जो supply आता है वह हमारा EST टास्फर्मर से आता है तो यहां पर हम इसमें fault देखेंगे कि कहां पर हमारा क्या है ठीक है तो उसके लिए मैं यहां पर इस supply को हटा दूँगा component को चेक करूँगा क्योंकि कहीं बार क्या होता है component के fault के कारण ऐसा problem देखने को मिलता है तो मैं यहां पर पहले इसमें supply को cut करता हूँ उसके बाद इसमें मैं component को चेक करता हूँ दोस्तों अगर आप TP को repair करते हो तो आप बहुत साब्धानी से इसका repair करें तो यहां पर मैं इस board को इस body से निकाल लूँगा और उसके बाद यहां पर जो हमारा यह section है उसमें मैं चेक करूँगा तो मैं इसके थोड़ा नज़िदिक कर लेता हूँ camera को अब मैं यहां पर EST transformer के section को मैं चेक करता हूँ कि कहीं पर कोई हमारा company तो हमारा खराब तो नहीं कहीं बार ऐसे भी हो सकता है दोस्तों कि यह जो हमारा wire होता है इसके खराब हो जाने के करण भी कुछ voltage drop होते हैं तो आप इस wire को डारेक्ट इस jack से लेके यहां पर आप continuity से चेक कर लिजिए कि आपका wire सही है कि खराब है तो यहां पर जो मेरा wire दोस्तों बिल्गुल नजर आ रहा है आपको camera में नजर आ रहा है कि नहीं आ रहा है मैं आपको zoom करके दिखा रहा हूं यह जो capacitor है दोस्तों हमारा कुछ फुला हुआ नजर आ रहा है आप यहां पर इसको देख सकते हैं यह capacitor जो है कि फुला हुआ नजर आ रहा है और यह जो दोस्तों हमारा capacitor उस section में लगा हुआ है जहां से हमारा इस est transformer को supply यहां से input होता है उसी section के बीच में हमारा यह लगा हुआ है तो मैं इसको प्लट के आपको दिखा रहा हुथ यहां पर back side में इस प्रकार से यहां पर मैंने इसको प्लट दिया है और यहां पर जो यह capacitor लगा हुआ है तो यहां पर जो 112 बोल्ट इनिपूट होता है इस transformer में यहां से मैं इस गत्ते को हटा देता हूं यहां से इसमें हमारा कि कि सप्लाइ 112 जाता है उसके बाद हमारा यहां बोल्टेज को बुष्ट करके यहां पर 180 बोल्ट हमारा यहां पर लिखा हुआ चेंज करके देखेंगे कि यह हमारा प्रोल्ट होता है कि नहीं जहां पर हमारा 180 बोल्ट बनाना था वहां पर 127 बोल्ट बना रहा है तो हम यहां पहले कापसीटर को चेंज करेंगे उसके बाद हम इसमें देखेंगे कि हमारा वोल्टेज आ रहा है कि नहीं आ रहा है तो कि यहां पे 180W आउटपट करता है वह हमारा वैर के जडिए इस पे ट्यीछ ट्यूव कीट पे जाता है लेकिन यहां पे capacitor short हो जाने के कारण या divert खराब हो जाने के कारण वो हमारा काम नहीं करता है तो आप इस बात का भी ध्यान रखें कि आपका यहाँ पर जो divert है वो खराब है या सही है और यहाँ पर capacitor लगा है इस section में यह भी आपका खराब है कि सही है तो आप यह सब थोड़ा चेक कर लें कहीं बार क्या होता है इसी fault के बज़ा से 180 वोल्ट यहाँ पर नहीं आता रहता है तो मैं यहाँ पर इस capacitor को यहाँ से निकाल लूँगा सबसे पहले तो चलिए मैं यहाँ पर इस capacitor को निकाल देंगा तो दोस्तों मैं यहाँ आप इस capacitor को निकाल दिया है और यह जो capacitor है थोड़ा फुला वा नजर आ रहा है और यहाँ पर जो capacitor का value है 22 uf एक्सो साट वोल्ट तो यहाँ पर अगर 47 uf है वो भी आप लगा सकते हो अगर same value का नहीं मिलेगा तो तो चलिए मैं यहाँ पर इस capacitor को हटा कर नए वाले capacitor को मैं यहाँ लगा देता हूँ तो दोस्तों मेरे पास जो capacitor वो 47 uf और 160 वोल्ट का है तो मैं इसी को लगा देता हूँ यहाँ पर तो दोस्तों मैंने यहां पर कैपसीटर को लगा दिया है और अब मैं यहां पर इसको सोल्ड कर देता हूँ तो दोस्तों मैंने यहां पर इस कैपसीटर को चैंज कर दिया है देख सकते हैं मैंने यहां पर यह लगा दिया है तो चलिए अब मैं इसको अन करके देखता हूँ और उसके बाद देखते हैं कि हमारा 180 वोल्ट आता है कि नहीं आता है तो यहां पर सिंपली इस बोट को मैं हम यहां पर इसके बोड़ी में लगा देंगे और उसके बाद मैं यहां पर फिर से सप्लाई दूँगा और यहां पर ट्यूब के बेस पर मैं चेक करूँगा इस पर वोल्ट आता है कि नहीं आता है अब मैं यहां पर टीवी को आन कर लेता हूं तो दोस्तो मैंने इसमें सप्लाई दे लिया है और फिर मैं यहां पर वोल्टेज को चेक करूंगा तो यहाँ पे मैं आपको voltage को चेक करके दिखाता हूँ आपको DC पे ही रखना है यहाँ पे ठीक है और उसके बाद मैं यहाँ पे voltage को चेक करूंगा तो यहाँ पे देख सकते हैं आप multimeter में 183 voltage हमारा यहाँ बना रहा है तो यह हमारा दोस्तों बिल्कुल OK voltage यहाँ पे आ चुका है और साथ ही देख सकते हैं यहाँ पे हमारा picture tube में भी आ गया है जो की हमारा यहाँ पे बिल्कुल सही है ठीक है मैं यहाँ पे देख सकते हैं picture tube में भी हमारा यह glow कर रहा है इससे क्या दोस्तों कि यह हमारा TV OK है तो चलिए मैं यहाँ पे आपको TV का पास ले चलता हूँ और दिखाता हूँ कि हमारा picture जो है आ रहा है कि नहीं आ रहा है तो देख सकते हैं यहाँ पे हमारा यह बिल्कुल OK के हैं तो चलिए मैं यहां पर इसके बैक साइट से पुड़ा ढखन को लगा देता हूं इसको बंद करके फिर में आपको चेक करके दिखाता हूं तो दोस्तों मैंने यहां पर फाइनली टीवी को सेट कर दिया है और अब हम इसको चेक करके दिखाते हैं कि जो हमारा प्रॉब्लम था वो सॉल्फ हुआ कि नहीं तो यहां पर मैं इसमें सप्लाइड दे रहा हूं और उसके बाद हम इसको आउन करते हैं तो यहां पर हमारा देख सकते हैं यह हमारा टीवी बिल्कुल आन हो चुका है और पहले क्या था कि यहां पर हमारा बिल्कुल बलेक आ रहा था इसमें कोई पिक्चर नहीं आ रहा था तो यहाँ पे अब हमारा डिस्पले में पिक्चर आ चुका है तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि यहाँ पे जो प्रोब्लम था एक कैपासिटर के वजह से वैसा फॉल्ड था तो यहाँ पे गर आपके पास ऐसा ही वीडियो कॉन का टीवी है या कोई अधर कंपनी का टीवी है अगर ऐसा फॉल्ड हो तो आप इस प्रकार से रिपेर कर सकते हो तो दोस्तों अमारा वीडियो कैसा लगा तो पीज लाइक करें शेयर करें और अमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आक्वादीन सोभ हो